हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बनाई है सभी की favourite aloo tikki. इसे हमने बहुत ही इजी वे से बनाया है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। aloo tikki बनाने के लिए हमने सबसे पहले पाँच medium size के आलू लिए हैं। यहाँ पर हमने ये खास ध्यान रखना कि ये आलू बिल्कुल ठंडे होने चाहिए, गर्म आलू की टिक्की कभी नहीं बनानी चाहिए, इससे अच्छी टिक्की बनेगी नहीं। आप चाहे तो इन आलूओं को टिक्की बनाने से पहले आधे घंटे के लिए फ्रिज में भी रख सकते हो। अब हम कद्दूकस की हेल्प से इनको ग्रेट करेंगे। आलू ग्रेट हो चुके हैं, अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हम नमक स्वाद अनुसार, आधी छोटी चम्मच aamchur powder, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। टिक्की की वाइंडिंग के लिए हम इसमें दो चम्मच अरारोट का पाउडर डालेंगे। इसकी जगह पर आप कॉर्नफ्लोर या फिर चावल का आटा भी डाल सकते हो। इससे हमारी टिक्की कुरकुरी और करारी बनेगी। लास्ट में हम इसमें सूखी मेथी डालेंगे। आप इसकी जगह हरा धनिया भी डाल सकते हो। अब इस सारे मिक्सचर को हम अच्छे से मिलाएंगे। आलू तैयार हो चुके हैं। अब हम थोड़े से आलू लेकर अपनी दोनों हथेलियों के बीच इसे गोल गोल घुमाएंगे और फिर इस तरीके से इसको प्रेस करेंगे। तो ये हमारी पहली टिक्की बनके तैयार हो चुकी है। इसी तरीके से हम दूसरी टिक्की को भी बनाएंगे, गोल गोल घुमाएंगे और फिर प्रेस कर देंगे। इसी तरीके से सारी टिक्कियों को बना लेंगे और फिर इनको fry करेंगे। तेल गरम हो चुका है, अब हम टिक्कियों को fry करेंगे। टिक्कियों पर ब्राउन कलर आ चुका है, अब हम इनको पलटेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारी टिक्कियों का कलर कितना अच्छा आया है। अब ये दोनों साइड से fry हो चुकी हैं, अब हम इनको बाहर निकालेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारी टिक्की कितनी परफेक्ट बनके तैयार हुई है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा करारी और कुरकुरी होती है। सारी टिक्कियों को बाहर निकालने के बाद इनको सर्व करेंगे।